Friends, welcome back to our channel. तो आज हम बनाएँगे झणझणीत मिसळ की recipe और मैंने ये वाइट वटाने से बनाई है, तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले तो ये मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने गैस पे रोस्ट करने के लिए रखा है, और ये मैंने रोस्टेड कोकोनट चार से पाँच मैंने लाल मिर्च लिए सूखे वाले, और ये मैंने तीन से चार मीडियम साइज़ के टमाटर, दो मीडियम साइज़ के प्याज, दो हरी मिर्च, धनिया के पत्ते, ये ड्राई रोस्टेड कोकोनट, हरी मिर्च और वो जो रोस्टेड प्याज, लहसुन। कम क्वांटिटी वाला लहसुन मैंने तड़का के लिए लिया है और जो ज़्यादा क्वांटिटी में लहसुन है ये हम पीस लेंगे, और थोड़ा सा अदरक। अब हम चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरह। तो ये जो सफ़ेद वटाने ये मैंने रात को भिगो के रखे थे, करीबन चार से पाँच घंटे के लिए भिगोना है इसे। और इसे हम प्रेशर कुकर में हम कुक करेंगे नमक ऐड करके। और मैंने ये मिसल की recipe वाइट वटाने से बनाई है, आप चाहो तो मटकी भी यूज़ कर सकते हो। अब इसमें हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और ढक के इसे हम तीन से चार विसल आने के लिए कुक होने देना है। अब हम चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरह। तो ये मैंने मिक्सी ली और मिक्सी में मैंने ऐड किया है अदरक और लहसुन लिया है। लहसुन मैंने छिलके के साथ ही लिया है क्योंकि वो छोटा वाला लहसुन था इसलिए। अब इसमें हम ऐड करेंगे सूखे मिर्च। अब हम ऐड करेंगे ये ड्राई रोस्टेड कोकोनट। इसके बाद हम ऐड करेंगे हरी मिर्च है, मैंने एक ही मिर्च ऐड की है। अब हम ऐड करेंगे जो प्याज हमने रोस्ट किया था, इसे पीस लेंगे। ये पीस रहा है तब तक हम कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रखेंगे। मिसळ बन रही है तो तेल ज़्यादा ही यूज़ होता है, तो इसमें मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच तेल ऐड किया है। और जो हमने वाटन पेस्ट कर रहे थे इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे फिर से हम अच्छी तरह पेस्ट करेंगे। और इसमें मैंने शाही बिरयानी मसाला यूज़ किया है और ये भी हम पीस लेंगे। ये मैंने वन टीस्पून ऐड किया है और इसे भी अच्छी तरह पीस लेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून राई, दो से तीन पिंच हींग और थोड़ा सा लहसुन हमने निकाला था वो हम कूट के इसमें ऐड करेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। प्याज को हमें अच्छी तरह लो टू मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। प्याज हल्के हमारे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर और टमाटर को भी हमें अच्छी तरह पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। टमाटर जल्दी गलने के लिए इसमें हम ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक और नमक आप अपने हिसाब से ऐड कीजिए, कम या ज़्यादा। और इसे भी अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इससे क्या होता है, प्याज और टमाटर जल्दी गल जाते हैं। और ये देखिए प्याज हमारा गल चुके हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने पीसा हुआ वाटन था वो ऐड करेंगे और इसे भी हमें अच्छी तरह लो टू मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए कुक होने देना है। ग्रेवी जितनी पकेगी उतनी ही टेस्टी बनती है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कुछ मसाले। मैंने हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड किए है। तीन टीस्पून मैंने रेड चिली पाउडर और वन टीस्पून धना गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। धना गरम मसाला पाउडर की recipe ऑलरेडी अपलोडेड है और इसे भी अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इसे हमें एक मिनट के लिए पकाना है। और एक मिनट के बाद अच्छी तरह तेल भी छूट चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। जिस मिक्सी में हमने पीसा था उसी मिक्सी में मैंने पानी लिया है और इसे भी फिर से मिक्स करेंगे। और जितनी ग्रेवी आपकी पकेगी उतनी ही टेस्टी मिसल बनती है। अब इसमें हम ऐड करेंगे छोले मसाला। ये मैंने हाफ़ टी स्पून ऐड किया, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है। और फिर से इसे मिक्स करेंगे और ग्रेवी हमारी अच्छी तरह पक चुकी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने वटाना बॉईल किए थे, ये भी अच्छी तरह कुक हो चुके हैं, ये हम इसमें ऐड करेंगे। और साइड में मैंने गर्म पानी भी रखा था मिसल में ऐड करने के लिए। अब इसमें हम ऐड करेंगे वाइट वटाना और मिसल मिक्स करेंगे। और देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया था, कैमरा में वो कलर भी कैप्चर नहीं हो रहा था, पर बहुत ही अच्छा रेडिश कलर आया था और टेस्टी बने थे मिसल। और इसमें हम ऐड करेंगे पानी और मैंने करीबन दो ग्लास पानी ऐड किए हैं और इसे एक से दो मिनट के लिए उबाल आने देना है। उबाल आने के बाद धनिया के पत्ते के साथ गार्निश करेंगे और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही झणझणीत मिसळ बनी थी हमारी। आप ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए एक बार। और इसे हम सर्व करेंगे और पाव, कांदा, नींबू और मिसळ का जो फरसान होता है उससे सर्व करेंगे। और ये हमारी झणझणीत मिसळ बन के रेडी है। आप ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।